गुड मॉर्निंग बच्चों, आज हम पढ़ेंगे पाठ नौ, जिसका नाम है सह उद्यानम गच्छति। तो चलिए, मालाकारः उद्यानम गच्छति, माली बगीचे को जाता है, गच्छति मतलब जाना। सह PUSPAM आनयति, वह पुष्प लाता है, आनयति मतलब लाना। सह मालाम गुम्फिष्यति, वह माला गूंथता है। सूपकारौ भोजनम पचतः, रसोइये भोजन पकाते हैं। तौ रोटिकाम शाका शाकम च वितरतः, वे दोनों रोटी और सब्जी बांटते हैं। शाकम मतलब सब्जी, रोटिकाम मतलब रोटी। तौ ओदनम सूपम च यच्छतः, वे दोनों चावल और दाल देते हैं। श्रमिकाः परिश्रमं कुर्वन्ति, श्रमिक परिश्रम करते हैं। ते पाषाणं त्रोटयन्ति, वे पत्थर तोड़ते हैं। ते पथम निर्मायन्ति, वे रास्ते का निर्माण करते हैं। अहम कृषकः अस्मि, मैं कृषक हूँ। अहम कृषि कार्यं करोमि, मैं कृषि कार्य करता हूँ। अहम बीजम वपामि, मैं बीज बोता हूँ। अहम अन्नम यच्छामि, मैं अन्न देता हूँ। अध्यापिका पाठम पाठयति, अध्यापिका पाठ पढ़ाती है। सा प्रश्नम पृच्छति, वह प्रश्न पूछती है। सा ज्ञानम यच्छति, वह ज्ञान देती है। तो बच्चों, आपको सबसे पहले यह शब्दार्थ आप अपनी कॉपी में लिखोगे। उसके बाद 57 पेज पर निम्नलिखित का हिंदी में अनुवाद कीजिए, ये भी आप अपनी कॉपी में करोगे। और 58 पेज पर थर्ड एक्सरसाइज दी हुई है, यह आप बुक में ही करोगे। और फोर्थ एक्सरसाइज कॉपी में करोगे। और आपकी लास्ट एक्सरसाइज जो है 59 पेज पर चित्रों को देखकर वाक्यों की रचना कीजिए, ये भी आप अपनी बुक में करोगे। धन्यवाद।